अभी ये परफ्यूम लेके आए हैं एक, इसका प्राइस जानते कितना है? आप सोचेंगे दो सौ सत्तर रियाल का परफ्यूम।
क्या बोला तूने?
ये है दूसरा परफ्यूम, एन ब्रांड का है, दो सौ नब्बे रियाल। भाई साहब पाँच सौ छः सौ रियाल तो भाई साहब ये लोग खाली परफ्यूम में ख़त्म कर दिए।
हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, welcome back my YouTube channel. मैं हूं आपका दानिश और आप Danish dilwala vlogs. तो गाइज, जैसा कि मैंने कल आपको व्लॉग में बताया था कि कल से शायद मोहम्मद स्कूल जाएगा, तो आज से मदरसा चालू है। मदरसा तो चालू है अट्ठाईस तारीख से, लेकिन वो नहीं जा रहा था, बोल रहा था कि इस पढ़ाई नहीं हो रही है। जैसे हम लोग कहते हैं ना बहाने कि पढ़ाई नहीं हो रही है, अभी नहीं जाएंगे, वैसे ही ये लोग भी है। अभी फ़ोन आया कि सगल से आ रहा, तो मैं गाड़ी बाहर स्टार्ट करके खड़ा हूँ। तो अभी टाइम हो रहा है छः पच्चीस, साढ़े छः बजे निकलना है। तो मुझे नहीं मालूम कौन जाने वाला है कौन नहीं, लेकिन मोहम्मद के बड़े वाले भाई का फ़ोन, लेकिन मोहम्मद निकल रहा है। देख सकते हैं आप लोग, यहाँ मोहम्मद आ रहा है। बड़े वाले भाई का फ़ोन आया था, मुझे लगा वो जाएगा, लेकिन मोहम्मद जा रहा है। तो चलते हैं, छोड़ के आते हैं, फिर मिलते हैं आप लोगों से। अस्सलाम वालेकुम,
وعليكم السلام محمد.
क्या हाल?
الحمد لله كويس.
अल्हम्दुलिल्लाह, माशाअल्लाह। चलो चलते हैं। ये हमारे मोहम्मद भाई।
तो अभी मोहम्मद को उतार दिया है और अभी चलते हैं घर। घर चलें, क्या करें, क्योंकि अभी नाश्ता नहीं किया है और रूम में नाश्ता वास्ता बनाने का मन नहीं करता यार, खाना ही बनाने का मन नहीं करता तो नाश्ता क्या बनाएं। तो चलते हैं, कुछ ले लेंगे पराठे वगैरह यार, क्या पराठे चाय खाएंगे। शो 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 यार सुबह का टाइम बहुत अच्छा लगता है यहाँ पर। मतलब कि सुबह का टाइम अच्छा क्या लगता है, दिन भर इतनी गर्म होती है कि सुबह जब निकलो ना घर से बाहर तो बहुत अच्छा फील होता है यार, क्या बोला जाए। और इधर है गर्ल्स का स्कूल, इधर गर्ल्स वगैरह हैं। इस साइड में जो है गर्ल्स का स्कूल है, उस साइड में बॉयज़ का है। अच्छा, जब मदरसा छूटता है ना तो इतनी भीड़ होती है, इतनी गाड़ियाँ लगती हैं, इतनी ट्रैफिक होता है, क्या बोला जाए। और इतना बड़ा स्कूल है तो इसमें तो और ज़्यादा ट्रैफिक होता है। छोटे स्कूल में इतना ट्रैफिक होता है क्योंकि यहाँ पे सब लोग बाइक से आते हैं। भाई साहब सौ बच्चे हैं, सौ कारें आ गई तो भाई साहब फुल तो होनी ही है। अभी यहाँ सामने देखिए पूरा बन रहा है, कंस्ट्रक्शन है। यहाँ सब फ्लैट बनेंगे, यहाँ पर विलास नहीं बनेंगे, विला नहीं बनेंगे, यहाँ पर फ्लैट बनेंगे।
देखो सब पाकिस्तानी हैं। पाकिस्तानी के अलावा यहाँ पर वो वाला काम कोई नहीं करता, मतलब कि ये घर की ईटा गारा कोई नहीं करता पाकिस्तानियों के अलावा। बहुत कम लोग होते हैं जो इंडियन हो मिल जाएं, वरना पाकिस्तानी यहाँ पर करते हैं। लेकिन पैसा भी अच्छा कमाते हैं भाई, ड्राइविंग से बहुत ज़्यादा पैसा कमाते हैं उसमें। तो ड्राइविंग में अपनी पंद्रह सौ सैलरी होती है, और नॉर्मल इन लोग ना ऐसे बंद के आते हैं तो कहो सौ रियाल डेली कहो, डेढ़ सौ रियाल डेली कहो। यहाँ तक कि कभी कभी ऐसा होता है हम लोग थोड़े थोड़े काम के लिए जाते हैं,
आप लोगों को कभी थोड़ा बहुत काम होता है, आधे घंटे का, पंद्रह मिनट का, एक घंटे का, उसका सौ सौ रियाल चार्ज करते हैं। उनका तो पूरे दिन की दिहाड़ी हो गई ना। जैसे आप लेबर लाते हो तो ऐसा तो है नहीं कि वो एक घंटे की दिहाड़ी लेता है, वो तो पूरा दिन की लेता है ना, चाहे आपका थोड़ा सा काम हो चाहे ज़्यादा काम हो। भाई साहब इतना ज़्यादा ट्रैफिक है, मदरसा है यहाँ पर छोटे बच्चों का, अब इतना ज़्यादा ट्रैफिक है वहाँ पर कि दूसरी रोड पर आना पड़ा। अभी गली है तो आप ओजी भी चले जाओ तो कोई दिक्कत नहीं है। कहीं अभी हम आए हैं मोहम्मद को लेने के लिए स्कूल, और आप देख सकते हैं आँख कितनी लाल है। मैं सोया था साढ़े नौ बजे सोया था, साढ़े ग्यारह बज गया, साढ़े ग्यारह बजे अलार्म बज गया, उठ गया। तो अभी मोहम्मद को लेने के लिए मोहम्मद को छोड़ देते, फिर थोड़ा सोते हैं। ऐसे भी अभी तो कुछ है नहीं, बहुत ही रेयर है कि ड्यूटी लग जाए दोपहर में, वरना अल्हम्दुलिल्लाह ड्यूटी दोपहर में नहीं लगती है। और देखते हैं कितनी देर में निकलता है। वैसे ग्यारह बत्तीस हो गया है, साढ़े ग्यारह बोला था उसने। और बहुत सारी गाड़ियाँ खड़ी बाहर, पेरेंट्स की, ड्राइवर्स की, उसमें हम भी हैं।
दोस्तों ये मोहम्मद को लेके आ गए हैं, और मैं ग्यारह बजे, उसने बोला साढ़े ग्यारह बजे आ जाना, क्योंकि उसको कंफर्म नहीं था कितने बजे छुट्टी होगी। उसने बोला था साढ़े ग्यारह बजे आ जाना। मैं क्या दिक्कत है, ऐसे चला के बैठूंगा। तो अभी बारह बज गया है, सो कोई फ़ायदा नहीं है, दस मिनट बाद अजान हो जाएगी, तो नमाज़ पढ़ के सोएंगे। तो अभी जा रहे हैं नमाज़ पढ़ने के लिए। और क्या हाल है?
ठीक है, जाएगा, सालन बना रहा है, सालन बना रहा है।
चलो खाना बना लो, खाना बना बना बना। <laughs> तो चलते हैं नमाज़ पढ़ के आते हैं, उसके बाद थोड़ा सा नींद पूरी करेंगे। वैसे दो घंटे की नींद मिली है, लेकिन इनफ नहीं है वो, दो तीन घंटे और सो लेंगे तीन चार बजे तक। उसके बाद रात में मे भी ड्यूटी लगेगी नहीं लगेगी। अभी ड्यूटी देखो आप लोग खुद देखते हैं, ड्यूटी अभी कम हो गई, नॉर्मली कम हो गई, वल्ला कम हो गई, वल्ला वल्ला मतलब सच में <laughs> सच में कम हो गई। तो क्योंकि पहले भी मैं जब आया था, ऐसा तो है नहीं कि मैं अभी आया हूँ, तो जब मदरसा तब भी ड्यूटी कम थी, बीच में जब मदरसा बंद हो गया तो ड्यूटी बढ़ गई थी। बढ़ क्या गई थी, सिर्फ रात रात में होती थी। ऐसे मैडम क्या होता हफ्ते में एक बार जाती थी, मदरसा बंद होने के बाद हफ्ते में चार बार पाँच बार जाती थी। तो मदरसा फिर चालू हो गया है, आप लोग खुद देखेंगे मदरसा जब चालू होता है तो रात की ड्यूटी कम हो जाती है। बहुत ज़्यादा शॉपिंग करने गई या फिर एक दिन पार्टी करने जाती है। ऐसे क्या होता है चार दिन पाँच दिन पार्टी करती हैं वीकेंड में, वीक डेज़ में। चलते हैं। हाय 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 गर्मी, यहाँ की गर्मी तो अल्लाह बेहतर जाने क्यों इतनी गर्मी होती है। बारिश होने लगे ना तो गर्मी कम हो जाएगी। एक्चुअली यहाँ पर इतनी ज़्यादा गर्म है, नीचे तो पूरा पत्थर है, पहाड़ी एरिया है, ये समंदर से दो हज़ार फीट ऊपर है। चलते हैं, क्या करें, मस्जिद में एसी लगी है, वज़ू बना के बैठते हैं थोड़ा वहाँ पर।
हेलो दोस्तों, दोस्तों अभी टाइम हो गया है डेढ़ डेढ़ नहीं बजा एक बीस हुआ है। और अभी मैं आया हूँ लड़के के साथ किसी रेस्टोरेंट आया है। अब मुझे नहीं मालूम है कितना टाइम लगेगा कितना टाइम नहीं, जो भी होगा बताएंगे। मैंने आप लोगों को बताया था नमाज़ के पहले मैं जा रहा हूँ नमाज़ पढ़ने के लिए, तो उस टाइम पर मैं नमाज़ पढ़ के आया, टाइम हो गया था लगभग बारह चालीस। मैं लेटा, दस मिनट लेटा हूँ बहुत ज़्यादा। फ़ोन आ गया साइकिल से आ रहा, मुझे लगा कहीं इधर उधर जाना होगा, लेकिन घर से लगभग पच्चीस से तीस किलोमीटर दूर है। तो यहाँ पर आए हैं, देखते हैं कितना टाइम लगता है कितना टाइम नहीं। रियाद फ्रंट के सामने है, सॉरी रियाद पार्क के, जो लोग यहाँ पर रहते हो जानते हैं, रियाद पार्क एक मॉल का नाम है, तो उसके सामने आए हैं। यहाँ पर रेस्टोरेंट है एक, तो देखते हैं कितना टाइम लगेगा। मैंने बोला था आप लोगों से दो घंटे की नींद इनफ नहीं है, लेकिन हो गई है तो भी ठीक है। दो ढाई घंटे सोया था, ऐसा नहीं फील हो रहा कि नींद आएगी गाड़ी चलाते हुए, लेकिन अगर सो जाता तो अच्छी बात थी, नहीं सोया तो कोई बात नहीं। This is my duty, this is my job, I am doing my job. So मिलते हैं बाद में आप लोगों से, बने रहिए मेरे साथ वीडियो में।
ये लोग आए हैं यहाँ पर अभी परफ्यूम वगैरह लेने के लिए, तो आप देख सकते हैं सामने परफ्यूम्स की दुकान है और ये लोग इतनी ऐसे सिर्फ परफ्यूम के लिए ही घूम रहे हैं। अभी मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, आप बताइए कमेंट करके। अभी ये परफ्यूम लेके आए हैं एक, इसका प्राइस जानते कितना है? आप सोचेंगे दो सौ सत्तर रियाल का परफ्यूम,
क्या बोला तूने?
अपने महीने की अपने महीने का खर्चा इतना यार, दो सौ सत्तर रियाल का परफ्यूम, I can't believe यार, लिटरली बता रहा हूँ, Itna mahnga perfume.
इसके पहले जहाँ गए थे मुझे लगा था कि शायद रेस्टोरेंट वगैरह गए हैं, क्योंकि वहाँ पर एक बार ये लोग काफ़ी पहले, दो महीने पहले लगभग ये लोग रात में आए थे वहाँ पर, तो मुझे लगा शायद रेस्टोरेंट है वो, वहाँ गए होंगे, लेकिन वहाँ पर मार्केट वगैरह भी है। तो वहाँ से निकल के भी आए यहाँ पर। एक्चुअली क्यों आए हैं, क्योंकि अब लड़के का मदरसा चालू है, तो लोग मदरसे में परफ्यूम वगैरह बहुत लगा के जाते हैं। तो अभी ये लोग मैं कैसे दिखा पाया, ये देख सकते बैग है, ये रख के चले गए थे यहाँ पर, इसलिए मैंने आप लोग को दिखा दिया। भाई साहब दो सौ सत्तर रियाल का परफ्यूम, अपना महीना गुजर जाएगा यार इतने में। तो सोच लो इनका खर्चा कितना होगा, महीने का खर्चा कितना होगा इनका। जितनी अपनी सैलरी ना, इससे डबल तिबल ये लोग खर्चा करते हैं, खाली एक लोग। यकीन ही नहीं हो रहा, दो सौ सत्तर रियाल का परफ्यूम मतलब ये कितना वो जानते हो अपना, दो सौ सत्तर बोले तो हुआ चार समथिंग छः हजार रुपये के आसपास हुआ। मानना पड़ेगा ब्रो, मानना पड़ेगा। लगभग छप्पन सौ छः हजार के आसपास पड़ा। देख के धुएं उड़ गए। <laughs> यहाँ अपन पाँच रियाल दस रियाल का परफ्यूम लगाने वाले <laughs> दो सौ सत्तर रियाल भाई साहब। ठीक है, वेट करते हैं। अब ये लोग गए अंदर। मार्केट कितनी अच्छी लग रही है आपको, मार्केट दिखाता हूँ कितनी अच्छी लग रही है देखने में। ये है सऊदी अरेबियन कल्चर की मार्केट, और जो यहाँ पर सऊदी अरेबियन सिटी बन रही है कल्चर की, वो तो बहुत टाइम लगेगा, लेकिन जब बनेगी ना देखने लायक का वो कुछ। दुबई में उस टाइप की है एरिया।
बिल्डिंग देखिए खाली, ये है बिल्डिंग, ये बिल्डिंग नहीं बोल रहे तो मार्केट है, कितनी खूबसूरत लग रही है देखने में। और ये है फर्स्ट फैशन यूनिफॉर्म एंड ये है एन परफ्यूम, और आगे भी बहुत सारे हैं। और इधर है रियाद पार्क, इस साइड इस साइड में रियाद पार्क है। लगभग हम हम अभी खड़े हैं जहाँ पर खड़े हैं, ये है दो नंबर एग्जिट।
भाई साहब एक मिनट के लिए गाड़ी बंद करता हूँ, <laughs> पसीने पसीने हो जाते, देखो कितना पसीना हो गया। इसने पूछा गाड़ी नहीं बंद किया था क्या, हमने कहा कैसे बंद करूँ यार इतनी धूप है, कुछ नहीं बोला, ठीक है हाँ गाड़ी बंद कर दे यार।
तो ये है रियाद का सबसे बड़ा शॉपिंग मॉल माना माना जाता है इसको, देख सकते हैं। ऐसा नहीं है कि ये two storey, three storey, four storey है, लेकिन जो भी है काफ़ी बड़ा है। और अभी आप देख सकते हैं पूरी पार्किंग खाली है। मैं यहाँ पर लगभग आया था तीन महीने पहले, चार महीने पहले। भाई साहब रात के टाइम आओगे ना, आप पार्किंग फाइंड आउट कर ही नहीं सकते हो। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ पर देख सकते हैं एरो है, ये जहाँ पर एरो है ना, यहाँ से आप एंट्री नहीं कर सकते इस, इस जगह से। आगे वाले पार्किंग में वहाँ से एरो है, तो यहाँ से आपको सिर्फ निकलने के लिए, वहाँ से घुसने के लिए, आप वहाँ से नहीं निकल सकते, आप यहाँ से नहीं घुस सकते। तो यहाँ पर ऐसा है। तो अभी देख सकते हैं यहाँ पर एक एरो है, ये यहाँ पर, तो यहाँ से आप एंट्री आ सकते हैं, इधर से एंट्री आके यहाँ पार्किंग कर सकते हैं। आपको निकलना है तो यहाँ से जाना पड़ेगा, यहाँ से जाके उधर से निकलना पड़ेगा। भाई साहब पार्किंग आपको रात में मिल ही नहीं सकती। आप यहाँ पर घूमते रहो, घूमते रहो, घूमते रहो, जैसे ही कोई गाड़ी निकलेगी फटाक से डाल दो अपनी गाड़ी। मैं आप लोगों को दे रहा हूँ मतलब कि <laughs> ज्ञान।
अच्छा, हमको सिखा रिया है।
तो देख सकते हैं ये है रियाद पार्क, बहुत ही बड़ा पार्क है, सबसे बड़ा पार्क इसको मानते हैं। सब लोग यहीं पर आते हैं ज़्यादातर। तो अभी जिस काम के लिए आए थे वो काम कर लिया इन लोगों ने, और दो परफ्यूम लिए हैं, दूसरा वाला मैंने नहीं देखा अभी, देखते हैं कितने रियाल का है वो। तो ये है दूसरा परफ्यूम, एन ब्रांड का है, और इसका एन नोवेल, एन ब्रांड का है, नोवेल कुछ फ्लेवर का नाम है। इसका प्राइस देखिए टू नाइन्टी रियाल, दो सौ नब्बे रियाल भाई साहब, पाँच सौ छः सौ रियाल तो भाई साहब ये लोग खाली परफ्यूम में ख़त्म कर दिए। <laughs> ये होती है इन लोग की अय्याशी, पाँच सौ रियाल सिर्फ परफ्यूम में। एक्चुअली ये लोग परफ्यूम बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, हो सकता है ख़त्म हो गया होगा, अभी लड़का मदरसे से आ रहा है तो इसको नया परफ्यूम चाहिए, और अभी ये मुझे ला के दिया सूंघने के लिए। <laughs> काफ़ी अच्छी खुशबू है, पूरी गाड़ी महक गई, इसको नहीं रखा है यहाँ पर। तो अभी पता नहीं कितना टाइम लगेगा। ये लोग सिर्फ परफ्यूम लेने के लिए आए थे, अब रियाद पार्क के पास थे तो अंदर आ गए, बोले कि थोड़ी देर के लिए। <laughs> कुछ भी, अब चले गए अंदर, क्या कर सकते हैं, गर्मी में खड़े हैं। और बस यही है रियाद पार्क। हो सकता है आप लोग आए हो, जो लोग यहाँ पर रहते हैं, जो लोग नहीं आए हैं, कभी आप रियाद आएंगे तो आप रियाद पार्क तो हंड्रेड वन परसेंट आएंगे। रियाद पार्क हो गया, ममलका मॉल हो गया, जो बिल्डिंग है यहाँ की सबसे फेमस बिल्डिंग जो है वो मॉल, ममलका मॉल उसके नीचे है, वहाँ पर ये दो जगह आप जाएंगे ही जाएंगे। ठीक है, देखते कब जाएंगे। और घर से आया था लगभग एक बजे निकला था, अभी ढाई बज गया है।
ये होती है ड्राइवर लाइफ। जितनी जल्दी हो सके नींद ले लिया करो, कभी टाइम मत वेस्ट करना। मेरा काम ऐसा है, मुझे वीडियो वगैरह एडिट करना पड़ता है, अपलोड करना पड़ता है, इसकी वजह से मुझे थोड़ा नींद कम मिल पाती है। कम से कम इस प्रोसेस में मुझे लगता है पाँच घंटे, पाँच घंटे मुझे एडिटिंग और अपलोडिंग में लगता है, तो उसकी वजह से मेरी पाँच घंटे की नींद चली जाती है। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी ड्यूटी भी इतनी ज़्यादा नहीं है जिसकी वजह से मेरी नींद पूरी हो जाती है इधर उधर से। कभी कभार एक दो बाई चांस होता है कि नहीं हो पाती है, वरना हो ही जाती है अल्हम्दुलिल्लाह। और ठीक है, देखते कितनी देर लगती कितनी देर नहीं। भाई साहब गाड़ी बंद करो, पूरा पसीना पसीना हो जाता है। ठीक है, मिलते हैं बाद में आप लोगों से। फाइनली घर पहुंच गए, टाइम हो गया पाँच। अभी असर की नमाज़ भी नहीं पढ़ी है, खाना भी बनाना है, क्या करना है, दिमाग काम नहीं करता भाई साहब। बाहर रहना मामूली बात नहीं है। आप ड्यूटी कर लो या फिर खाना ही बना लो। जब ड्यूटी करते ना तो टेंशन लगी थी यार खाना बनाना है, अभी यार कपड़े धुलना है, अभी यार ये करना है, अभी यार वो करना है। ठीक है, जो भी है करना तो अपने ही को है। चलते हैं खाना बनाते हैं, उसके बाद मिलते हैं आप लोगों से। शायद रात में ड्यूटी लगेगी नहीं लगेगी, जो भी होगा बताएंगे आप लोगों को। बने रहिए मेरे साथ वीडियो में। तो दोस्तों अभी टाइम हो रहा है सवा सात, और जैसे कि आप लोगों ने देखा था लास्ट टाइम मैं आया था रघु के साथ, जब गया था तो आया था पाँच बजे आ गया था। उसके बाद खाना पीना बनाया, खाया पिया, बिल्कुल शरीर काम ही नहीं कर रहा, मतलब नींद नहीं पूरी हुई ना। अब यार मैं ये अब आप लोग बोलोगे तुम्हारी गलती नहीं पूरी किया, मैं नहीं बोल रहा हूँ कि मेरी गलती मेरी है, लेकिन भाई साहब अब सब कुछ करना पड़ेगा ना, वीडियो भी अपलोड करना है, ड्यूटी भी करना है, सोना भी है, तो एक चीज़ को सेक्रीफाइस करना पड़ेगा। तो नींद ज़्यादा ज़रूरी है सेक्रीफाइस करना, क्योंकि ड्यूटी तो इम्पोर्टेंट है, उसके बाद ब्लॉग भी इम्पोर्टेंट ही है। तो दोस्तों मैं अभी आप लोग को जो बता रहा था कि अभी मैं गया था अपने पापा के साथ बकाले, मैं वीडियो बना ही रहा था कि बाबा आ गए तो वीडियो कट करना पड़ा। तो अभी मैं उनको घर पर छोड़ा हूँ, तो अभी मैं जा रहा हूँ चाबी का कॉपी बनाने, चाबी की जीरोक्स करने। <laughs> जीरोक्स नहीं, मतलब कि उन्होंने चाबी दिए चाबी दिया है, बोला कि इसका सेम सेम बनवा के ले आओ। दो चाबी दिए उन्होंने, शायद उनकी चाबी टूट गई होगी, इसकी वजह से नई चाबी बनवा रहे हैं। तो अभी चलते हैं, चाबी बनवा के आते हैं।
तो ये दुकान है चाबी की, चलते हैं अंदर। देखो अभी चाबी बनेगी, फटाक से बन जाएगी।
एक बन गई। ये चाबी बन गई है गाइस, सच्ची बता रहा हूँ, मुश्किल से एक चाबी में तीस से चालीस सेकंड लगा होएगा। तब टू कॉपी, मतलब कि जो मैं चाबी लेके आया उसकी सेम टू सेम आप पहचान ही नहीं पाएंगे कौन सी पुरानी कौन सी नई है। दिखाता हूँ आप लोगों को। अब इसमें देखिए कौन सी पुरानी कौन सी नई है, बताइए आप। एकदम नाम वाम सब वही लिखा है, लेकिन ये जो है ये पुरानी है, ये नई है। अभी दूसरी दिखाता हूँ। अभी ये देखिए एकदम सेम टू सेम। आप इसमें बताइए क्या डिफरेंस है। अब ये वाली जो है ये नई है, ये पुरानी है।
कोई सेंस है इस बात की?
तो भाई साहब, और जानते कितने की बनी है? रियाल एक चाबी का। क्या बात है यार, बहुत, मतलब यहाँ के हिसाब से बहुत सस्ता है। तीन रियाल, मतलब मैं से बोला तीन रियाल, तलाता रियाल, तलाता रियाल मतलब सित्तर रियाल। मुझे ये समझ में आया कि सित्तीन मतलब कि साठ रियाल, तलातीन तला तलातीन तलातीन का मतलब तीस और सित्तीन का मतलब साठ। तो मुझे लगा साठ, मैंने कहा यार मैं पैसे तो लेके आया हूँ कितना, मैं पचासी रियाल लेके आया। मैंने कहा फ़ोन करता हूँ बाबा को, उसमें बताता हूँ मैं। तो फिर मैंने, मुझे याद है इसने तो तलातीन बोला है, मैं इसने तो तलाता बोला है। तो मैंने कहा तलाता, बोला हाँ, बोला आया सिक्स रियाल टू। मैंने कहा ठीक है बना दो बना दो यार, फिर तो पचास लेके आए हो, दस देते तो हो जाता था। तो अभी बन गया। देखा आपने कितना, भाई साहब सच्ची बता रहा हूँ, एक मिनट से डेढ़ मिनट लगा होगा उसको, बस खाली जितना टाइम लगा उसको सेटिंग करने में लगा है, बाकी सा एक मिनट नहीं लगा एक चाबी बनाने में। ठीक है, हो गया, अभी चलते घर पर। हेलो दोस्तों, दोस्तों भी टाइम हो गया है दस, लगभग नौ तिरपन हो रहा है, दस लगभग। और अभी मैं आया बाबा के साथ पोथे में, बहुत सामान खरीदते हैं यार हम लोग, एक एक बार खरीद लेते तो पंद्रह दिन बीस दिन महीना तो निकल जाता है सामान से, लेकिन सिर्फ सब्जी वगैरह हफ्ते में दस दिन में पंद्रह दिन में लेने जाना पड़ता है। बाकी तो राशन पानी तो महीने पर चल जाता है। इन लोग को तो हर हफ्ते, हफ्ते भी नहीं, हर तीन दिन में चार दिन में। तो अक्सर आप लोग देखते ही हैं, हमेशा आता हूँ मैडम के साथ। आज मैडम नहीं आई है तो बाबा आए हैं, उनकी लड़की आई है। देखते हैं कितना टाइम लगता है, क्या लेने आए हैं। डिपेंड डिपेंड है कितना सामान लेंगे, उसी हिसाब से टाइम लगेगा। और अभी मैं पार्किंग में हूँ।